जय श्री राम मित्रों, भक्त हनुमान एवं भगवान श्री राम का अलौकिक व मीठा वार्तालाप। मित्रों, भगवान श्री राम श्री हनुमान जी का संवाद बहुत सुंदर और ज्ञानवर्धक प्रसंग है। नेत्रों से अश्रुपात करते हुए हनुमंत लाल प्रभु श्री राम जी से विनती करते हैं। एक मैं मंद मोह वश कुटिल हृदय अज्ञान, पुनि प्रभु मोहि बिसारे दीन बंधु भगवान। अर्थात हे प्रभु, एक तो मैं यूं ही मंदमती हूँ, दूसरे मोह के वश में हूँ, तीसरे हृदय का कुटिल और अज्ञानी भी हूँ। फिर हे दीन बंधु भगवान, आपने मुझे भुला दिया। श्री हनुमान जी के हृदय से अब कहीं जाकर यह भार थोड़ा हल्का हुआ कि कम से कम मैंने अपनी वास्तविक दयनीय दशा तो प्रभु चरणों में उड़ेली। इतिहास मेरा मूर्ता का साक्षी तो रहे कि केवल ब्राह्मण का वेश बना लेने से ही ब्रह्म समझ में नहीं आ पाता। अगर समझ ही होती तो मैं ये प्रश्न कदाचित न पूछता कि आप कौन हो, अपितु यह पूछता कि प्रभु मुझे आखिर यह तो बताओ कि मैं कौन हूँ। ब्राह्मण तो ज्ञानी होता है, सब जानता है, लेकिन मैंने क्या जाना, कुछ भी तो नहीं। निरा मंद नहीं तो और क्या हूँ मैं। मंद ना होता तो क्या मैं सूर्य को फल समझकर खाता? थोड़ा सोचता ना कि नहीं, मेरे प्रभु तो स्वयं सूर्य कुल से हैं, तो भला मैं सूर्य का निरादर कैसे करूं। लेकिन मैं कहाँ टला, मंद बुद्धि बानर जो ठहरा। बानर भला कुछ बिगाड़े बिना आखिर रह ही कैसे सकता है। सबको पता है कि मैं पवन पुत्र हूँ, साक्षात पवन देव ही हूँ, बहकर कहीं भी जा सकता हूँ, लेकिन बस वर्षों से यही रुका हुआ हूँ। एक बार भी सोचा कि प्रभु अगर चलकर मुझ तक नहीं पहुँचे तो क्यों ना मैं ही अयोध्यापुरी पहुँच जाऊं। मुझे भला वहां दाखिल होने से कौन रोक सकता है? क्या हवा किसी के रोकने से रुकी है? लेकिन मैं कैसा मंदबुद्धि हूँ कि आज तक अकारण ही रुका रहा। यह मेरा मंद होना नहीं तो और क्या है। बहा तो ऐसा बहा कि सूर्य देव को भी अपने मुख में बहा ले गया, और रुका तो ऐसा रुका कि सूर्य पुत्र सुग्रीव की चौखट को कभी लांघा ही नहीं। न मेरे बहने में नियंत्रण है और न ठहरने की सीमा है। आज प्रभु ने स्वयं मेरी सुध लेने की सोची तो मैं अखिल चतुर शिरोमणि बन बैठा। प्रभु श्री राम जी के पावन सुंदर नयन श्री हनुमान जी के इस पावन भाव को अमृत की तरह पी रहे थे और श्री हनुमान जी के इन तर्कों व दावों को सिरे से नकार रहे थे।
मानो कह रहे हो कि हे हनुमंत, पहली बात तो तुम मंद कतई नहीं हो। अगर यही तुम्हारा दृढ़ मानना है कि तुम मंद हो तो हमें वह भी अत्यंत प्रिय है, क्योंकि मंद होना तुम्हारा अवगुण नहीं अपितु गुण है। क्योंकि पवन का बहना तो तभी अच्छा लगता है ना जब वह मंद मंद बहे, और तुम्हारा यही ठहर जाना और गति की सीमा तोड़ते हुए सूर्य तक पहुंचकर उसे लिगन लेना, क्योंकि पवन को कभी कभी ठहरना भी चाहिए। कब? जब आरती के समय ज्योति प्रज्वलित करने का समय हो। हे हनुमंत, निश्चित ही आप जानते हैं कि सुग्रीव के हृदय में ज्ञान की ज्योति का उदय होना अति आवश्यक है। सुग्रीव के पुण्य इतने कहा कि हम उस तक चलकर पहुंचते, लेकिन आपके हृदय में परहित की भावना भला कैसे दबी रहती, क्योंकि आपको तो पता था कि हम आपकी सेवा का लाभ लेने के लिए आप तक निश्चित ही आने वाले हैं, और आप इतने चतुर हैं कि सीधे सुग्रीव के पास आकर बैठ गए एवं अभी तक वहीं रुके हुए हैं। मुझे पता है कि अब आप ही कहेंगे कि हम सुग्रीव के पास ले चलें एवं उसके हृदय की ज्योति प्रज्वलित करें। रही बात यह कि तुम सूर्य की तरफ इतनी तीव्र गति से गए और सूर्य को मधुर फल समझकर खा लिया, तो यह तो तुम्हारा सर्वोत्तम गुण हुआ। कौन नहीं जानता कि सूर्य साक्षात भगवान है एवं भगवान की तरफ किसी की गति अधिक से भी अधिक हो तो यह तो अति उत्तम गुण हुआ। भला वो कदम ही क्या जो भगवान की तरफ ना बढ़े, एवं वह भी तीव्रतम गति से। फिर तुमने सूर्य भगवान को मधुर फल जाना। वाह हनुमंत, तुम्हारी लीला में ही तो जीवन का सार छुपा हुआ है, क्योंकि संसार में ईश्वर ही तो एकमात्र फल है, शेष संसार तो कूड़ा मात्र है। एवं तुम कूड़ा छोड़कर फल की तरफ भागे तो यह तो तुम्हारी बुद्धि का मंद होना कहाँ से हुआ। हनुमंत, क्या कभी सांसारिक जीवों की हालत देखी है? उन्हें भगवान में फल तो कतई प्रतीत नहीं होता, क्योंकि उनके लिए तो विषय भोग ही फल है। कदाचित किसी की दृष्टि में भगवान फल की संज्ञा में आता भी हो, लेकिन यह कहाँ आवश्यक है कि फल के प्रति सभी रुचिकर भाव रखते ही हों। फल केवल फल ही न दिखे, अपितु उसकी मधुरता की कल्पना करते ही मुख में पानी आ जाए, और जहाँ फल हो उसे पाने वहाँ दौड़े चले जाएं, एवं उसे पाने की इतनी लालसा हो कि उसे बिना चबाए सीधे निगल जाना। निश्चित ही यह दर्शाता है कि व्यक्ति का फल के प्रति कितना प्रेम व पागलपन है। और हनुमंत, तुम में पागलपन है तो भला तुम्हारी गति की तीव्रता को भी मैं कैसे अर्थहीन कह दूं।
मित्रों, सही बात का ठीक तरह से प्रस्तुतिकरण हो जाए तो उसके भीतर के सत्य को उजागर करने में सुविधा होती है। इसमें तर्क विचार और शब्द का सुंदर संयोजन करना पड़ता है। हम सबको हनुमान जी से सीखना चाहिए कि किसी की सही बात की पैरवी करते समय क्या करना चाहिए। सुंदरकांड में जब राम जी ने सीता जी कैसे रह रही हैं यह प्रश्न पूछा तो हनुमान जी ने बड़े अच्छे तरीके से सीता जी का पक्ष रखा। नाम, ध्यान और ताला, इन तीन शब्दों के साथ वे सीता जी का पक्ष रखते हैं। श्री राम पूछ रहे थे कि मेरे बिना सीता जीवित कैसे हैं? हनुमान जी का उत्तर था, प्राण तो कब के निकल जाते, लेकिन आपके नाम का पहरा लगा हुआ है। आपके ध्यान के किवाड़ों पर जो ताला लगा है वह सीता जी के नेत्रों के कारण है, क्योंकि उन्होंने अपने नेत्रों को आपके चरणों में लगा दिया है। श्री राम जी समझ गए कि हनुमान जी ने बड़ी चतुराई से मेरे ऊपर यह जिम्मेदारी डाल दी। हनुमान जी श्री राम जी को बताना चाहते हैं कि भक्त के प्राण निकलते हैं तो जिम्मेदारी आपकी होगी। पूज्य संत शिरोमणि गोस्वामी श्री तुलसीदास जी महाराज लिखते हैं, नाम पारू है दिवस निशि, ध्यान तुम्हार कपाट, लोचन निज पद जंत्रित, जाहि प्राण के ही बाट। हनुमान जी जब संजीवनी बूटी का पर्वत लेकर लौटते हैं तो भगवान से कहते हैं, प्रभु आपने मुझे संजीवनी बूटी लेने नहीं भेजा था, बल्कि मेरा भ्रम दूर करने के लिए भेजा था, और आज मेरा ये भ्रम टूट गया कि मैं ही आपका राम नाम का जप करने वाला सबसे बड़ा भक्त हूँ। भगवान बोले, कैसे? हनुमान जी बोले, वास्तव में मुझसे भी बड़े भक्त तो भरत जी हैं। मैं जब संजीवनी लेकर लौट रहा था तब मुझे भरत जी ने बाण मारा और मैं गिरा, तो भरत जी ने ना तो संजीवनी मंगाई ना वैद्य बुलाया। कितना भरोसा है उन्हें आपके नाम पर। उन्होंने कहा कि यदि मन, वचन और शरीर से श्री राम जी के चरण कमलों में मेरा निष्कपट प्रेम हो, यदि रघुनाथ जी मुझ पर प्रसन्न हो, तो यह वानर थकावट और पीड़ा से रहित होकर स्वस्थ हो जाए। उनके इतना कहते ही मैं उठ बैठा। सच में कितना भरोसा है भरत जी को आपके नाम पर। मित्रों, हम भगवान का नाम लेते तो हैं पर भरोसा नहीं करते। भरोसा करते भी हैं तो अपने पुत्रों एवं धन पर कि बुढ़ापे में बेटा ही सेवा करेगा, धन ही साथ देगा।
उस समय हम भूल जाते हैं कि जिस भगवान का नाम हम जप रहे हैं वे हैं, पर हम भरोसा नहीं करते। बेटा सेवा ना करे पर भरोसा हम उसी पर करते हैं। अब दूसरी बात हनुमान जी ने कही, बाण लगते ही मैं गिरा, पर्वत नहीं गिरा, क्योंकि पर्वत तो आप उठाए हुए थे और मैं अभिमान कर रहा था कि मैं उठाए हुए हूँ। मेरा दूसरा अभिमान भी टूट गया। ऐसे ही मित्रों, हमारी भी सोच यही है कि अपनी गृहस्थी के बोझ को हम ही उठाए हुए हैं, जबकि सत्य यह है कि हमारे नहीं रहने पर भी हमारा परिवार चलता ही है। जीवन के प्रति जिस व्यक्ति की कम से कम शिकायतें हैं वही इस जगत में अधिक से अधिक सुखी है। तो बोलिए जय श्री राम, जय श्री हनुमान। मित्रों, ये छोटा सा प्रसंग आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए। कमेंट में जय श्री राम, जय हनुमान अवश्य लिखिए। प्रसंग अच्छा लगा हो तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नया प्रसंग नई कथा को लेकर, तब तक के लिए जय श्री राम।